क्योंकि जैसा कहा गया है, मैं डूबूंगा और मैं फिर तैरूंगा, ए जिंदगी मैं जीत जाऊंगा। बहुत सारे बच्चों के मन में अभी इस वक्त ये सवाल आ रहा होगा कि नीट में सेलेक्ट होना, doctor बनना एक सपना तो नहीं? तो उन बच्चों से मेरा कहना है, बेटा आप सपने देखोगे नहीं तो उनको साकार करने की हिम्मत कहाँ से लाओगे? doctor बनने का सपना तुम्हारा ही है, तो तुम ही पावर रखते हो उस सपने को हकीकत में बदलने की, उस सपने को एक साकार रूप देने की, उस सपने से रूबरू होने की। और अपने सपनों को एक ना एक दिन आपको ही हकीकत में बदलना है। अब नीट की बात करें तो नीट में बचे हैं चंद दिन, और ये चंद दिनों में आपको अपना 100% देना है, आपको अपना शानदार अटेम्प्ट करना है, ज़बरदस्त तैयारी के साथ करना है। फर्स्ट अटेम्प्ट है, ज़बरदस्त तैयारी से अटेम्प्ट लो, बेहतरीन तैयारी से अटेम्प्ट लो, सिलेक्शन होगा, बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगर नहीं भी होता है तो मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, हम सेकंड अटेम्प्ट में फिर तैयारी करेंगे, क्योंकि जैसा कहा गया है, मैं डूबूंगा और मैं फिर तैरूंगा, ए ज़िंदगी मैं जीत जाऊंगा। तो अपने सपने और हकीकत के बीच में अब आपके पास बचे हैं कुछ चंद दिन, और इन चंद दिनों में अपनी तैयारी को इतना बेहतरीन करिए कि आपके सपने और हकीकत में कोई डिफरेंस ना रह जाए, आप अपने सपनों से रूबरू हो पाएँ।